Indraprasth Vishwa Samvad Kendra के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम Common Civil Code पर चर्चा के लिए एकत्रित हुए हैं और हमारे साथ इस वक्त प्रोफेसर सीमा सिंह, जो दिल्ली विश्वविद्यालय में कानून पढ़ाती हैं, कानून की जानकार हैं, हमारे साथ हैं।
नमस्कार।
हमारे साथ मुकेश कुमार हैं, जो दिल्ली विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। आज हम यहाँ बात करने आए हैं Common Civil Code पर। इसको लेकर कुछ बातें जो जानने लायक है वो यह कि यह कानून हिंदू मुस्लिम के वाद विवाद से संबंधित नहीं है। यह बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक जैसे शब्दों से भी परहेज करता है। यूनिफॉर्म की बजाय इसे कॉमन सिविल कानून नाम, इसलिए कानून के पक्ष विपक्ष में चर्चा इसके प्रावधानों पर हमें करनी चाहिए। यह स्पष्ट कानून है जिसे उपरोक्त विषयों में नहीं उलझाया जाना चाहिए। यह एक प्रगतिशील और प्रोग्रेसिव कानून है। जब इस कानून में इतनी सारी अच्छी बातें हैं तो विवाद क्या है सीमा जी?
देखिए, विवाद का जो एक मुख्य कारण मुझे समझ में आता है वो ये है कि लोगों के अंदर इस चीज को लेकर के कहीं ना कहीं एक कंफ्यूजन है। पर वास्तव में अगर आप देखेंगे तो Common Civil Code को लेकर के कंफ्यूजन का कोई ग्राउंड नहीं है। और इसे मैं बहुत ही सरल शब्दों में आपको बताना चाहूँगी। 26 जनवरी 1950 को जब हमारा संविधान एग्जिस्टेंस में आया तो हमारे संविधान के प्रियम्बल में एक स्टार्टिंग लाइन है जो कहती है हम भारत के लोग। तो हम भारत के लोगों ने वो संविधान खुद को दिया था। तो पहली बात तो एक हम सबको समझनी चाहिए कि उस संविधान के जो भी गोल हैं वो एक भारत के प्रत्येक नागरिक की ड्यूटी है कि उस गोल को अचीव करने में वो अपनी भूमिका निभाए। जब हम उन गोल्स को पढ़ते हैं तो वो सॉवरेनिटी के साथ शुरू होता है। दूसरा जो एक बहुत महत्वपूर्ण शब्द है वो समानता है, और जो बेसिक सबसे महत्वपूर्ण शब्द है वो है फ्रेटर्निटी या भ्रातृत्व। जब हमने संविधान को एज ए सिटीजन अडॉप्ट कर लिया तो इसका मतलब भारत में रहने वाले प्रत्येक नागरिक का एक कर्तव्य हो गया कि वो संविधान की आत्मा को स्वयं अपने से आत्मसात करे। संविधान जिन परिस्थितियों में बना था, क्योंकि एक बड़ा डिबेट इस चीज को लेकर के होता है कि Uniform Civil Code उस समय नहीं लागू किया गया तो इस समय क्यों आया, Uniform Civil Code क्यों है, Common Civil Code क्यों नहीं है, इस तरीके की बहुत सारी कंफ्यूजन्स हैं। तो हमें कुछ चीजों पे आज बात करने की निश्चित तौर पे बहुत ज्यादा जरूरत है। देखिए, 1947 में भारत, भारत और पाकिस्तान दो देशों में बटा, ठीक।
जी जी।
उसके बाद जिनको पाकिस्तान जाना था पाकिस्तान चले गए, जिनको भारत में रहना था भारत में रह गए। जो भारत में रहे उन्होंने अपने आप को भारत के नागरिक के रूप में स्वीकार किया और उस संविधान, इस संविधान को भी पूरे तरीके से आत्मसात करना प्रत्येक ना-, नागरिक का कर्तव्य है, इसको भी स्वीकार किया।
जब संविधान सभा में इस बात पर डिबेट हो रही थी कि क्या हमें इस समय Uniform Civil Code लागू करना चाहिए या जिसे आज हम Common Civil Code कहते हैं वो लागू करना चाहिए या नहीं, तो उस काल और परिस्थिति को देखते हुए ये निर्णय लिया गया था, क्योंकि हमें भूलना नहीं चाहिए कि विभाजन की विभीषिका जो था वो एक भयंकर समय था, लाखों लोग मारे गए थे, तो क्या उस समय हम इस Common Civil Code को लागू कर सकते थे? उस समय के संविधान सभा के दिमाग में एक बात ये भी चल रही थी कि अगर हम इसको इस समय सबके ऊपर लागू करते हैं तो भारत में रहने वाली माइनॉरिटीज को कहीं ये ना लगे कि उनके ऊपर जबरदस्ती कोई चीज थोपी जा रही है। लेकिन साथ ही साथ संविधान सभा इस बात को लेकर के भी बहुत सजग थी कि इस देश में आने वाले समय में एक समान कानून सबके ऊपर लागू होना चाहिए और उसका एक मूल उद्देश्य जो था वो ये था कि समस्त लोग जब एक तरीके के कानून से संचालित होंगे तो उससे भारत में फ्रेटर्निटी की भावना है, जिसको हम भ्रातृत्व कहते हैं, वो कहीं ना कहीं बलवती होगी। देखिए, हमें एक चीज बहुत ध्यान से समझने की जरूरत होगी, क्योंकि दो बातों पर लगातार बात हो रही है। पहला तो ये बात की जा रही है कि ये हमारी जो कल्चरल डाइवर्सिटी है उसको अफेक्ट करता है, तो क्या वाकई में हमारी कल्चरल डाइवर्सिटी को अफेक्ट करता है क्या? दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या हम रिलीजियस आइडेंटिटी और कल्चरल डाइवर्सिटी इन दोनों को क्या हम मिक्स कर रहे हैं क्या? देखिए, जब हम भ्रातृत्व शब्द की बात करते हैं तो उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि हमारी रिलीजियस आइडेंटिटीज को हम प्रमोट ना करें। हमारा पहला कर्तव्य ये नहीं है कि मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, सिख हूँ, ईसाई हूँ या कुछ और हूँ। सबसे पहले मैं भारत का नागरिक हूँ। और इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर की जब आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट सुनते हैं तो उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण बात बोली थी।
जी।
उन्होंने बोला था कि संविधान का कोई भी ऐसा इंटरप्रिटेशन जो इक्वलिटी लिबर्टी के नाम पे किया जाए, लेकिन जो सॉवरेनिटी और फ्रेटर्निटी को कॉम्प्रोमाइज करता हो, वो गलत इंटरप्रिटेशन माना जाना चाहिए। यानी उनका भी ये कहना था कि भले ही आप लिबर्टी की बात करिए, किसी भी फंडामेंटल राइट की बात करिए, लेकिन कोई भी ऐसा इंटरप्रिटेशन जो देश की सॉवरेनिटी और फ्रेटर्निटी को कॉम्प्रोमाइज करता हो, ऐसे किसी भी अधिकार की डिमांड ना तो की जानी चाहिए, ना वैसे अधिकार दिए जाने चाहिए। और इसका एक प्रमुख उद्देश्य था कि देश जो है दोबारा विभाजन की किसी भी विभीषिका से बचे। तो उस काल को देखते हुए जिस समय विभाजन हो रहा था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जब इस पर डिबेट हुआ तो कुछ लोगों ने इसका विरोध किया, लेकिन इसके समर्थकों की संख्या भी बहुत ज्यादा थी।
जी।
इसीलिए ये निर्णय किया गया कि अभी इस समय हम इसको नहीं लागू करते, लेकिन इसको हम directive principle of state policy में रखते हैं और आने वाले समय में जब उपयुक्त समय आएगा तो उस समय इसको लागू किया जाएगा। तो संविधान के अनुच्छेद 44 में चूंकि Uniform Civil Code लिखा हुआ है, इसलिए इसको Uniform Civil Code शब्द का इस्तेमाल किया गया, लेकिन एक्चुअल में Uniform Civil Code कहिए या आप Common Civil Code कहिए, ये दोनों एक ही चीजें हैं। और इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि सबके ऊपर सेम जैसे कस, एक जैसे कस्टम्स लागू होंगे। इसका सिंपल सा मतलब ये है कि अलग-अलग धर्मों में महिलाओं और बच्चों के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है उस डिस्क्रिमिनेशन को सिर्फ समाप्त करना है, बाकी आपके पर्सनल कस्टमरी लॉज पे कहीं भी कोई भी असर नहीं होने वाला है। तो Uniform Civil Code या Common Civil Code जिसको आप कह रहे हैं, इसका जो मूल उद्देश्य है वो महिलाओं और बच्चों को अधिकार दे करके उनके अधिकारों का संरक्षण करके उनको सुरक्षित करना है, जो कि संविधान का उद्देशिका भी है और उद्देश्य भी है।
सीमा जी, यहाँ दो सवाल हैं आपसे। पहला तो ये आपने कहा कि संविधान सभा में बात हुई कि सही समय आने पे इसको लागू करेंगे, तो ये सही समय आने में इतना इतनी देरी क्यों हुई? दूसरी बात, आपने बार बार कहा कि दोनों एक ही है, Common Civil Code कहिए या फिर, लेकिन इन दोनों में हमने नाम तो बदला है, तो ये बदलाव की जरूरत क्यों महसूस हुई?
देखिए, बदलाव की जरूरत इसलिए महसूस हुई क्योंकि यूनिफॉर्म शब्द को लेकर के भ्रम पैदा किया जा रहा था, और यूनिफॉर्म शब्द का जो भ्रम पैदा किया जा रहा वो क्या पैदा किया जा रहा था, वो ये पैदा किया जा रहा था कि सब अब आप, आप अपने अपने कस्टमरी लॉ, कस्टमरी लॉ में किन चीजों से, मैरिज में, डिवोर्स में, एडॉप्शन में, मेंटेनेंस में और सक्सेशन में, इन पाँच चीजों से आपका Common Civil Code डील करता है।
यूनिफॉर्म जी। जी।
तो जब Uniform Civil Code की बात की गई तो कुछ लोगों ने इस तरीके का भ्रम फैलाने की कोशिश करी कि अब जो है आपके मैरिज, आपका डिवोर्स, एडॉप्शन, सक्सेशन, ये सारे आपके जो कस्टमरी लॉ हैं ये सबके ऊपर एक जैसे थोप दिए जाएँगे। यहाँ पे इसीलिए इस चीज को बहुत समझना जरूरी है कि यूनिफॉर्मिटी का मतलब ये नहीं है कि सबके कस्टमरी लॉ एक जैसे हो जाएँगे। यूनिफॉर्मिटी का मतलब यह है कि महिलाओं और बच्चों से रिलेटेड जो अधिकार है वो चाहे किसी भी धर्म की महिला हो और चाहे किसी भी धर्म का बच्चा हो, जो संविधान और कानून का संरक्षण उसे मिलना चाहिए वो उसे मिलेगा। तो Common Civil Code का मतलब आपके कस्टमरी लॉ पे अटैक है ऐसा नहीं है। Common Civil Code का मतलब सिर्फ और सिर्फ महिलाओं और बच्चों को समान अधिकार देना और उनके हितों का समान संरक्षण है।
ये तो भ्रम से अधिक डराने वाली बात लगती है, जैसे डराने की कोशिश की गई एक पूरे समाज।
बिल्कुल बिल्कुल डराने की, इसमें देखिए, इसमें एक बहुत बड़ा रीजन है और वो रीजन भी हमें समझना जरूरी है कि ये बात क्यों आ रही है।
जी।
देखिए, जब अठारह सौ सत्तावन का रेवोल्यूशन हुआ था तो ब्रिटिशर्स जो थे, यानी जो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उसको कहीं ना कहीं लग गया था कि लंबे समय तक वो भारत पे शासन कर नहीं सकते।
हम्म।
1772 से ही अगर आप देखें तो भारत के कानून को कहीं ना कहीं कोडिफाइड करने का एक प्रयास छोटे लेवल पे ही सही पर शुरू हो गया था, पर मेनली ये शुरू होता है आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद। तो क्या हमने कभी ये सोचा कि ऐसा क्या हुआ कि अठारह सौ सत्तावन के बाद ही सारा कोडिफाइड लॉ आया? उसका एक बहुत बड़ा रीजन ये था कि उनको ये समझ में आ गया कि अब ज्यादा दिन तक हम भारत पर राज कर नहीं सकते। तो उनको क्या करना था, उनको अपनी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को भी इम्प्लीमेंट करना था और जिन दो सिस्टम से वो इस देश को कंट्रोल कर सकते थे उसको भी इंट्रोड्यूस करना था। इसलिए वो दो चीजें लेकर के आए थे। एक था लीगल रिफॉर्म जिसको हम कहते हैं, जिसको कहते हैं मॉडर्न जो आपका कोर्ट सिस्टम इन्होंने इंप्लीमेंट किया, और दूसरा था एजुकेशन को, अपनी एजुकेशन प्रणाली को भारत में लागू करना।
जी।
यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ब्रिटिशर्स को चूंकि लंबे समय तक भारत में राज करना था, तो कोडिफाइड करने के लिए जब उन्होंने यहाँ पे लेजिस्लेशन को इंट्रोड्यूस किया, चाहे वो इंडियन डिवोर्स एक्ट हो, चाहे वो सक्सेशन हो, उन्होंने हर लॉ से एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को बाहर रख दिया था।
जी।
और उस पर्टिकुलर कम्युनिटी को बाहर रख करके एक्चुअल में वो क्या करना चाहते थे, वो एक डाइवर्सिटी को ना डिवीजन में क्रिएट करना चाहते थे। तो वो डाइवर्सिटी का प्रोटेक्शन नहीं था, वो था रिलीजियस आइडेंटिटीज का प्रमोशन।
जी। हम्म,
और वो रिलीजियस आइडेंटिटी का प्रमोशन होते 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 अल्टीमेटली हमने देखा कि 1947 में क्या हुआ। इसी अंदेशे को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने रिकॉग्नाइज कर लिया था और यही रीजन था कि उन्होंने बोला कि अब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद और संविधान लागू होने के बाद भारत का प्रत्येक नागरिक सबसे पहले भारत का नागरिक है और इसीलिए उन्होंने सरकारों के लिए गोल सेट किया कि सही समय आने पे आप यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करोगे। पर दुर्भाग्य ये हो गया कि उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद होने के बाद और 1950 में संविधान बनने के बावजूद भी सरकारों में कहीं ना कहीं एक दृढ़ इच्छा शक्ति की कमी रही और एक डिवीजन की पॉलिटिक्स भी जो है वो शुरू की गई।
जी।
इसीलिए जब शाहबानो का लैंडमार्क जजमेंट आया, कायदे से इसको उसी समय लागू हो जाना चाहिए था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कई बार इसको बार बार अपने जजमेंट से बोला कि आर्टिकल 44 को अब देश में इंप्लीमेंट किया जाए, लेकिन लगातार सिर्फ लैक ऑफ विल और अपीजमेंट पॉलिसी के कारण इसको लागू नहीं किया गया।
हम्म,
और इसका परिणाम ये हुआ कि अलग-अलग धर्म की महिलाओं को और बच्चों को वो संरक्षण नहीं मिल पाया जो भारत के प्रत्येक नागरिक को एक समान तरीके से मिलना चाहिए। और महिलाओं का एक बहुत बड़ा वर्ग मूल अधिकारों से वंचित रहा, उनका शोषण हुआ, उनको डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा, उनको प्रोटेक्शन नहीं मिले जो बाकी बच्चों को अवेलेबल है।
जी।
तो ये जो लैक ऑफ विल थी, इसकी बड़ी कीमत हमारी महिला वर्ग में ने इस देश में चुकाई है।
सीमा जी, एक सवाल है कि बार बार ना शाहबानो का जिक्र तो आता है, लेकिन आज भी जो नई पीढ़ी है वो जानती नहीं है कि शाहबानो मामले में हुआ क्या, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, और क्या सुप्रीम कोर्ट ने जब एक आदेश दिया तो वो उस अभी हुई क्या समाज में?
देखिए, शाहबानो का केस बहुत ही लैंडमार्क केस है।
सरकार में।
शाहबानो एक एज्ड महिला थी और जब उनके पांच बच्चे थे, उनके पति ने उनको अचानक से तलाक दे दिया। अब जब तलाक दे दिया तो इस्लामिक लॉ क्या कहता है, इस्लामिक लॉ जो है वो मुस्लिम महिला को कब तक मेंटेनेंस दिया जाए इसके बारे में साफ-साफ कहता है कि इद्दत के पीरियड तक, यानी डिवोर्स होने के बाद के बाद तीन जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उस समय तक सिर्फ जो है वो हस्बैंड अपनी वाइफ को मेंटेन करेगा। और उसका जो मेन पर्पस होता है वो अगर लेडी यानी वाइफ अगर प्रेग्नेंट है तो उसकी बच्चे की पैटर्निटी को टेस्ट करना होता है कि एक्चुअल में इसका फादर कौन है। तो इद्दत के पीरियड के बाद उस लेडी के मेंटेनेंस का क्या होगा। शाहबानो सुप्रीम कोर्ट इसलिए गई कि उनकी उन्होंने बोला कि अब इस उम्र में मैं अपने आप को मेंटेन कैसे करूं, मेरे बच्चों को मेंटेन कौन करेगा। और सुप्रीम कोर्ट ने माना कि ये जो है वो डिस्क्रिमिनेटरी है, क्योंकि इसमें एक खास बात यह है कि सीआरपीसी का सेक्शन 125 अब सीआरपीसी तो सेकुलर लॉ है, उसका प्रोटेक्शन सबको मिलना चाहिए, लेकिन इस्लामिक लॉ के अकॉर्डिंग सेक्शन 125 सीआरपीसी उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता।
जी। हम्म हम्म।
और उसमें आर्ग्यूमेंट ये था कि हम तो इस्लामिक लॉ के हिसाब से सिर्फ इद्दत की पीरियड तक इनको मेंटेनेंस देंगे, उसके बाद हम नहीं देंगे।
हम्म।
तो जब शाहबानो सुप्रीम कोर्ट में गई तो उन्होंने बोला कि मेरे राइट का क्या, तो सुप्रीम कोर्ट ने उस समय आदेश दिया था कि इनको मेंटेनेंस इनके हस्बैंड देंगे और एक मुस्लिम महिला वैसे ही मेंटेनेंस की अधिकारी होगी जैसे कि 125 सीआरपीसी में किसी भी और धर्म की महिला को ये राइट दिया गया है।
जी। हम्म।
लेकिन उस समय इसका जो है मुस्लिम समाज में एक बड़ा तगड़ा रिएक्शन हुआ, बड़े पैमाने पर लोग सड़कों पे उतरे और पॉलिटिकल रीजन के कारण उस समय की जो राजीव गांधी सरकार थी वो उसने इस पूरे जजमेंट के इफेक्ट को अंडू करने के लिए वो एक लेजिस्लेशन लेकर के आए और उस लेजिस्लेशन के थ्रू इन्होंने इस पूरे के पूरे इस प्रभाव को समाप्त करके शाह बानो के जजमेंट के जो पहले की पोजीशन थी उसको रीइंस्टेट कर दिया और उसमें ये कर दिया कि अभी भी मुस्लिम महिला डिवोर्स के बाद सिर्फ इद्दत के पीरियड तक ही मेंटेनेंस की अधिकारी होगी।
जी। जी। आज भी है ये।
और आज भी यही है, आज भी मेजॉरिटी ऑफ द जो महिलाएं हैं वो वन एक सौ पच्चीस सीआरपीसी का मैंडेटरी क्लॉज उनके ऊपर नहीं लगता है। उसका रिजल्ट ये होता है कि एक तो तलाक के भय में जीती हैं, क्योंकि आपको पता है कि बहुत दिनों बाद शाह बानो के बाद से लेके सायरा बानो तक, और उसमें भी इंस्टेंट ट्रिपल तलाक से अब जाकर के मुक्ति महिला को मिली।
जी हाँ। जी।
मेंटेनेंस के ग्राउंड अभी भी प्रॉब्लमेटिक है।
जी।
और आपको जान के ताजुब होगा कि बहुत सारे ऐसे लेजिस्लेशन है जो महिलाओं पे, यानी मुस्लिम महिलाओं और लड़कियों पे लागू ही नहीं होते, जैसे डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट, पॉक्सो, आपका चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन एक्ट, आपका ये डिवो, आपका ये आ, आ, क्या बोलते हैं इसको, रेप लॉस, ये आपके इस्लामिक लॉ पे नहीं लगते हैं।
हम्म। जी।
और इसमें एक इम्पॉर्टेंट आज भी, आज भी, और उसके, उसका भी मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात बताऊं, चूंकि यहाँ पे जब यूनिफॉर्मिटी की बात हो रही है तो आजादी के बाद क्रिश्चियन, आपके चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे आपके ज्यूस हो, चाहे आपके पारसी हो, ये लॉज पर्सनल कोडिफाइड लार्जली हो गए हैं।
आज भी भारत के अंदर है ये। जी।
आपका जो सिख है, जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी है, जो जैन कम्युनिटी है, वो हिंदू में कवर्ड है। तो यानी एक इसको मुस्लिम पर्सनल लॉ को अगर आप छोड़ दिए, जो कि कंसिडरेबल पॉपुलेशन भारत की है, तो लगभग सारे लॉज जो हैं वो कहीं ना कहीं कोडिफाइड हैं।
हम्म हम्म। अब ये बताइए सीमा जी, Common Civil Code आने के बाद क्या ये जिस अधिकार की हम बात कर रहे हैं महिलाओं के, वो सुरक्षित होगा?
बिल्कुल Common Civil Code का देखिए अभी इसमें क्या है मैं आपको बताऊं, इसमें सबसे टेक्निकल पॉइंट क्या है जिसको आज समझने की जरूरत है।
कॉमन सिविल जी। हम्म।
अभी भी जैसे मुस्लिम जो पर्सनल लॉ है उसके अकॉर्डिंग एज ऑफ प्यूबर्टी जो होती है उसमें बच्चे को बालिग मान लिया जाता है।
हम्म।
तो एज ऑफ प्यूबर्टी बारह साल भी हो सकती है, तेरह साल भी हो सकती है, चौदह साल भी हो सकती है। तो इस्लामिक लॉ के हिसाब से चाहे लड़का हो चाहे लड़की, जैसे वो एज ऑफ प्यूबर्टी को अटेन करेगा वो मैरिजेबल एज में चला जाता है। तो इस्लामिक लॉ क्या कहता है कि अगर आपने बारह साल की यानी अट्ठारह साल से कम उम्र की लड़की की शादी करी तो इस्लामिक लॉ के हिसाब से वो वैलिड मैरिज है। लेकिन आपका चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन एक्ट क्या कहता है कि आप अट्ठारह साल से कम उम्र की लड़की की शादी नहीं कर सकते। तो इस्लाम में जो एक लड़की अट्ठारह साल से कम उम्र की है उसको तो आपने राइट टू चॉइस दिया ही नहीं।
जी।
वो मान तो हम उसको बच्चा रहे हैं ना, पर क्या हम उसको प्रोटेक्शन दे रहे हैं?
जी।
क्या हम उसको प्रोटेक्शन नहीं दे रहे हैं? फिर जब अट्ठारह साल से कम उम्र की लड़की की अगर शादी होती है और मैरिज कॉन्जुमेट होती है तो उस बच्ची को, ऐसे आप देखिए नॉर्मल केसेस में पॉक्सो लगता है, आईपीसी में भी आपका तीन तीन सौ पचहत्तर की डेफिनेशन कहती है कि अगर आपकी वाइफ नाबालिग है तो उसके साथ अगर आप सेक्सुअल रिलेशन बनाते हो तो भी रेप के डेफिनेशन में आता है। लेकिन आपने इतनी बड़ी कम्युनिटी की बच्चियों को इन सारे प्रोटेक्शन से बाहर कर दिया। यानी अगर वो 18 साल से कम उम्र की लड़की है और इस्लामिक लॉ के हिसाब से उसका निकाह हो जाता है तो ना तो उसको पॉक्सो का प्रोटेक्शन मिल रहा है, ना उसको चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन एक्ट का प्रोटेक्शन मिल रहा है, और ना ही उसको रेप लॉज के वो एक्ट प्रोहिबिट कर रहा है या प्रोटेक्ट कर रहा है जहाँ पे आप अपनी माइनर वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं कर सकते।
हम्म। जी।
तो अब आप मुझे ये बताओ कि आपने मुस्लिम आबादी जो इतनी बड़ी संख्या, उसकी आधी आबादी, इतनी बड़ी संख्या को आप इन फंडामेंटल राइट्स से अगर आप डिप्राइव कर रहे हो या फिर आपके लिए जो लेजिस्लेटिव राइट है या लीगल राइट्स है उनसे अगर डिप्राइव कर रहे हो, तो इतनी बड़ी आबादी को मेन स्ट्रीम से निकाल करके, जैसे कि आज हम ये कहते हैं, क्या हम एक सशक्त भारत की कल्पना कर सकते हैं इतनी बड़ी आबादी जो कि महिला आबादी उसके सशक्त हुए बिना?
जी। जी।
तो Uniform Civil Code या Common Civil Code का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि इन महिलाओं को, इन बच्चियों को एक समान राइट मिलेंगे। जैसे अभी तक आपने देखा कि डिवोर्स का राइट, स्पेशली जो मुस्लिम लॉ है उसमें यूनि उसमें मेल के पास ज्यादा, फीमेल के पास बहुत लिमिटेड राइट है।
बहुत लिमिटेड।
दूसरी बात यह है कि मेंटेनेंस को लेकर के महिलाओं के पास बहुत ही लिमिटेड ऑप्शन है, जितना आपको इद्दत का मैंने अभी आपको बताया वही अभी भी चल रहा है।
बिल्कुल ठीक है।
तो ये सारे जो डिस्क्रिमिनेशन है ना, वो डिस्क्रिमिनेशन खत्म हो जाएंगे। इसलिए बार बार मैं ये कह रही हूँ कि Common Civil Code को लाने का सिर्फ और सिर्फ उद्देश्य अलग अलग धर्म के जो बच्चे और महिलाएं जो अलग अलग पर्सनल लॉ से गवर्न हो रहे हैं, जिसमें कुछ रिलीजन में उनको बहुत ज्यादा प्रोटेक्शन और कुछ में बिल्कुल प्रोटेक्शन नहीं है, उस डिस्क्रिमिनेशन को दूर करके सबको एक समान प्रोटेक्शन देना है, फिर चाहे वो महिला और चाहे वो बच्चा किसी भी धर्म का हो। इसीलिए Common Civil Code का धर्म से कोई भी लेना देना नहीं है। ये संविधान का एक directive principle of state policy है जिसे कि सरकार इंप्लीमेंट कर रही है।
लेकिन सीमा जी, इस बात को बिल्कुल हम कह रहे हैं धर्म से इसका लेना देना नहीं है, लेकिन जब मैं आपको सुन रहा हूँ तो मुझे लगता है कि समाज का एक बहुत बड़ा तबका, वो लगभग बीस पच्चीस करोड़ की एक आबादी है। जब मैं आपको सुन रहा हूँ मुझे बहुत आश्चर्य हो रहा है, इतनी बड़ी आबादी को ऐसे जैसे मानो छोड़ दिया गया था।
और फिर ये कानून अब ठीक है, ये सही समय है इस कानून को लाने का, और अब नहीं तो कब, ये भी सवाल है। लेकिन इसके साथ साथ एक सवाल और है जिसका जवाब आपसे चाहिए। क्या वो समाज जो इतना बड़ा समाज जो बिल्कुल सोया हुआ था, आज तक किसी ने उसको कभी टच भी नहीं किया, अचानक इस परिवर्तन के लिए क्या तैयार है?
देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, पर मुझे लगता है तैयार है, क्योंकि इसमें देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि 1985 में जब शाहबानो का जजमेंट आया तो एक बड़ा मास एजिटेशन हुआ। अगर आज आप उस समय से लेकर के 2024 के भारत को देखिए तो मुस्लिम महिलाएं जो पढ़ लिख गई हैं, एक समाज में देखिए मीडिया से भी बहुत जागरूकता आई है। सोशल मीडिया, आपका मोबाइल हर किसी के पास है, इंफॉर्मेशन का एक्सेस हर किसी के पास है। जब आप किसी को इंफॉर्मेशन नहीं देते ना तो उसको ये भी नहीं पता चलता है कि वो किस स्थिति में रह रहा है और उसके कंपैरिजन में बाकी लोगों की स्थिति क्या है। तो अब समाज में एक जागरूकता है और अगर आप देखें तो बड़ी संख्या में मुस्लिम महिलाएं इस तरीके के अधिकारों की डिमांड कर रही हैं। और ये जो सायरा बानो का जजमेंट आया जिसके बाद इंस्टेंट ट्रिपल तलाक को बैन किया गया, इसके बाद भी आप देखिएगा तलाक में काफी हद तक जो ये इंस्टेंट ट्रिपल तलाक यानी तलाक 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 जो एक बार में बोला जाता था, इसमें काफी कमी आई है। मेरे पास खुद ऐसे केसेस आए थे इस ट्रिपल तलाक के पहले, कानून आने के पहले, जहां पर ट्रिपल तलाक दे दिया गया।
जी।
अब वो मेरे पास आके कह रहे हैं कि मैं क्या करूं, और आप बताइए कि मेरे पास उसको कोई सजेशन नहीं देने के लिए कि वो कहाँ जाए। कोई मुस्लिम महिला बच्चा अडॉप्ट करना चाहती है, वो अडॉप्शन नहीं कर सकती है, उसके पास मेंटेनेंस का कोई ऑप्शन नहीं है। उसको मारा जाए, पीटा जाए या उसको किसी भी तरीके से उसके साथ दुर्व्यवहार किया जाए, उसके पास एग्जिट का कोई ऑप्शन नहीं है।
जी।
तो आपने एक बड़े वर्ग को उसके मूलभूत अधिकार से वंचित रखा है। तो अब समय बदल गया है, इंफॉर्मेशन का एक्सेस बढ़ गया है, लोगों में जागरूकता। और सबसे मजेदार बात इसमें, सबसे ज्यादा खास बात यह है कि जो कोर इस्लामिक कंट्री है डिक्लेयर्ड, उन्होंने भी अपने यहाँ इस्लामिक लॉ को कोडिफाइड कर दिया है।
जी। जी। हम्म।
और ज्यादातर इस्लामिक कंट्रीज में एज ऑफ मैरिज फिक्स है, मैरिज का रजिस्ट्रेशन फिक्स है, साथ ही साथ इंस्टेंट तलाक बैन है। और तलाक आप ऐसे नहीं ले सकते कि जब आपका मन करे आप तलाक ले लीजिए, और आपको मेंटेनेंस भी देना पड़ेगा। तो जी।
सीमा जी, इस्लामिक देश पर आएंगे। मैं डॉक्टर मुकेश को इसमें जोड़ना चाहता हूँ। डॉक्टर मुकेश, आप बताइए, जैसे मैम ने बताया जी कि समाज में जागरूकता बढ़ी है, तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो समाज में वंचित तबका है हमारा, जनजातीय समाज है, अनुसूचित जाति के लोग हैं, जनजाति के लोग हैं, पिछड़ा वर्ग है, क्या मोबाइल से और जो सूचना की जो क्रांति आई है, कुछ परिवर्तन आया है क्या उस समाज में? सूचनाएं पहुंच रही हैं उन तक?
सूचनाएँ भयंकर रूप से पहुँच रही हैं और हाँ
जी जी।
क्योंकि मैं उस जनरेशन का हूँ, आप फेसबुक के जनरेशन के, मैं इंस्टाग्राम चलाता हूँ।
जी।
तो ये जो थर्टी सेकेंड है ना, थर्टी सेकेंड रेवोल्यूशन कहेंगे इसको, क्योंकि पहले क्या था कि ऑडियोज आती थी या ब्लॉग वगैरह होते थे, अब थर्टी सेकेंड में हमें इंफॉर्मेशन मिलती है।
जी। जी।
यूसीसी आज उत्तराखंड में इंट्रोड्यूस होने वाला है, शायद हो गया होगा। आज रात को देखेंगे थर्टी सेकंड की रील बन गई होगी इंस्टाग्राम पे। और जो अट्ठारह साल बीस साल का बच्चा है हमारे वंचित समाज का, ग्रामीण देहात में बैठा हुआ है, वो भी उसको देख रहा होगा चल क्या रहा है। तो ये सूचनाएँ हैं ना, सूचनाओं ने व्यापक रूप से हमारे समाज में परिवर्तन का काम किया है और बहुत बड़े स्तर पे इंस्टाग्राम चलाते हैं बच्चे, फेसबुक चलाते हैं और क्यूरोसिटी है, जानना चाहते हैं कि चल क्या रहा है। यूसीसी है, अब एक प्रोपेगेंडा चलाया जाता है कि भाई यूसीसी आ जाएगा तो जनजाति समाज जो है।
नहीं, हम आ रहे हैं वहाँ पे।
हम्म,
मैं तो आज जब हम यूसीसी के लिए बात करने आए, जैसे आप बता रहे थे यूसीसी आज हम यहाँ बात कर रहे हैं तो अभी रील्स बनेगी और लोग वहाँ, और आज हम जो इकट्ठे हुए हैं वो भी यूसीसी पर ही बात करने के लिए इकट्ठे हुए हैं।
हम्म, जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
और जिस जनजातीय समाज की बात आप कर रहे हैं, वास्तव में उसको लेके बार बार अलग अलग जगहों से ये बात कही जा रही है कि उनके अधिकार प्रभावित होंगे इस यूसीसी आने से, और जो उनकी परंपराएँ हैं और अलग अलग जनजातियों की बहुत सारी ऐसी परंपराएँ हैं जो पता नहीं कितने सौ सालों से चली आ रही हैं, वो सब तहस नहस हो जाएगा। कहा तो जा रहा है, अब इसमें कितनी सच्चाई है?
ये विशुद्ध रूप से एक प्रोपेगेंडा है और ऐसा है ही नहीं, क्योंकि बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जनजाति समाज एग्जेम्प्टेड है।
बिल्कुल नहीं है ये।
आर्टिकल 371 ए और जी वो जनजातियों के हक की बात करता है, उनके अधिकारों की बात करता है कि जो नागा हैं, मीजो हैं, जो नॉर्थ ईस्ट की अन्य जनजातियाँ हैं, उनकी बात करता है। तो कहीं पे भी उनके अधिकारों का हनन नहीं होने वाला है और वो खुद भी देख सकते हैं, क्योंकि पूर्णतः इसको हमने एग्जेम्प्टेड ही किया हुआ है। ये जो बिल आने वाला है तो ये ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ी सी जो बारीकियाँ हैं वो समझेंगे, क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें जो है ना वो समाज में कहीं ना कहीं अनरेस्ट पैदा कर देती हैं और ये ऐसा लगता है कि भाई ये एंटी ट्राइबल है। कहीं से भी ये लॉ एंटी ट्राइबल नहीं, और ये सामाजिक न्याय की बात करता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर सामाजिक न्याय की बात करते थे और जब ये आर्टिकल 44 जब बनाया जा रहा था और आ, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो हैं, संविधान का भाग चार, उसमें आर्टिकल 44 की बात है।
जी मुकेश जी।
तो संविधान सभा में ये बात चली कि इसको लागू किया जाए या ना किया जाए। तो हमारे पास संसाधन नहीं थे, तब की वो परिस्थितियाँ नहीं थी। आज जब लोकतंत्र बहुत मैच्योर हो गया है, हम पिछहत्तर साल से ऊपर हो गए हैं देश की आजादी के, हम आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो ये बहुत बड़ा गिफ्ट होगा भारत के नागरिकों के लिए, हमारी महिलाओं, हमारे बच्चों के लिए, कि हम एक उनको अच्छा सा एक लॉ उनको दें और सामाजिक न्याय की बात करें।
हाँ, हाँ। मुकेश जी बहुत ठीक कहा आपने। आपने Common Civil Code के लिए कहा कि एक अच्छा उपहार है। हाँ, और शायद बाबा साहब ने जो संविधान बनाया उसमें भी उनकी एक चाहत रही थी कि ये जैसा मैम ने भी बताया हमको कि उस समय पे थोड़ी देरी हुई, लेकिन चलिए कहते हैं देर आए दुरुस्त आए।
हाँ हाँ। देर आए दुरुस्त आए।
आपने एक बात और कही कि जो जनजाति समाज है उनके अधिकार तो सुरक्षित है, लेकिन यहाँ एक बात सीमा जी और आती है कि चलिए जनजातीय समाज का तो अधिकार सुरक्षित हो गया ccc से, Common Civil Code से, लेकिन जब रिलीजन की बात आती है तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारे फ्रीडम का क्या है, हाँ हमारा भी तो अधिकार है हमको अपने रिलीजन को मानने का, तो क्या उसमें कुछ छेड़छाड़ हो रही है क्या ccc में?
हम्म।
देखिए, ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है क्योंकि हमारा संविधान एक तरफ फ्रीडम ऑफ रिलीजन देता है हर सिटीजन को और दूसरी तरफ Common Civil Code की बात करता है। तो जिन्होंने संविधान बनाया, संविधान पे देखिए, संविधान में साढ़े तीन हजार जो संशोधन थे उस पर डिस्कशन हुआ था। तो संविधान झटके में आया हुआ डॉक्यूमेंट नहीं है, प्रॉपर स्टडी करके संविधान सभा ने प्रॉपर डिस्कशन करके इसको बनाया। जो संविधान फ्रीडम ऑफ रिलीजन, संविधान सभा आपको फ्रीडम ऑफ रिलीजन दे रही है, वही संविधान सभा अनुच्छेद चौवालीस भी बना रही है ना।
हम्म। बना
तो उनको भी पता था कि इन दोनों में कंफ्लिक्ट है कि नहीं है, और कंफ्लिक्ट नहीं था तभी दोनों साथ में थे। अभी कंफ्लिक्ट कैसे नहीं है हमें ये समझने की जरूरत है। हमारे संविधान का अनुच्छेद 25 यानी 25 वो फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करता है।
हम्म।
यहाँ पे एक बार बार क्वेश्चन उठाया जाता है कि Common Civil Code ला करके हमारे रिलीजियस फ्रीडम में इंटरफेरेंस किया जा रहा है।
बिल्कुल यही सवाल है।
एक हमें समझने की जरूरत है कि आर्टिकल 25 में जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है वो एब्सोल्यूट नहीं है।
जी।
उसमें चार रिस्ट्रिक्शंस हैं। पहला रिस्ट्रिक्शन पब्लिक ऑर्डर, दूसरा हेल्थ, तीसरा मोरालिटी और चौथा है कि आर्टिकल 25 से पहले जो भी आर्टिकल दिए गए हैं उनको वायलेट ना करता हो। यानी पार्ट थ्री के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ा जाएगा। और हमें ये समझने की जरूरत है कि पार्ट थ्री में सबसे पहला जो राइट है वो राइट टू इक्वलिटी है, यानी कि आपकी right to freedom of religion का कोई भी ऐसा इंटरप्रिटेशन जो राइट टू इक्वलिटी को वायलेट करता है वहाँ पे उसके बेसिस पे आप रिलीजियस फ्रीडम को क्लेम नहीं कर सकते। और राइट टू इक्वलिटी और रिलीजियस फ्रीडम में अगर कंफ्लिक्ट होगा तो प्रोटेक्शन इक्वलिटी को ही दिया जाएगा, प्रोटेक्शन पब्लिक ऑर्डर, हेल्थ और मॉरलिटी को ही दिया जाएगा। एक और बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताती हूँ, आर्टिकल 25 जो है ना आपके रिलीजियस फ्रीडम को दो हिस्से में डिवाइड करता है।
जी। हम्म।
एक है आपका फंडामेंटल ऑफ द रिलीजन और दूसरा होता है रिलीजियस प्रैक्टिसेस। जो आपका फंडामेंटल ऑफ रिलीजन होता है वो अनअमेंडेबल होता है, लेकिन जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती हैं वो कोई भी ऐसी प्रैक्टिस जो पब्लिक ऑर्डर, हेल्थ, मॉरलिटी और संविधान के पार्ट तीन के बाकी फंडामेंटल राइट को कॉम्प्रोमाइज करती हो, उसे नॉन इसेंशियल मान करके स्टेट रेगुलेट कर सकता है।
जी। हम्म। जी।
यानी जो फंडामेंटल हो गई वो गई इसेंशियल। जैसे इस्लाम के पांच इसेंशियल एलिमेंट हैं, कलमा, नमाज, हज, ज़कात और रोजा। पांच इसेंशियल हो गए। अब जो इस्लाम के जो इसेंशियल एलिमेंट्स हो गए उस पर कोई अटैक नहीं है, किसी भी रिलीजन के इसेंशियल पे अगर कोई अटैक नहीं है, हिंदुज्म के भी कुछ इसेंशियल चीजें हैं।
हम्म।
अब नॉन इसेंशियल में क्या होती है, जैसे हिंदुइज्म में आपकी रिलीजियस प्रैक्टिसेस ऐसी बहुत, जैसे देवदासी प्रथा थी तो बंद हुई ना क्योंकि डिस्क्रिमिनेटरी थी, सती प्रथा थी बंद हुई ना क्योंकि डिस्क्रिमिनेटरी थी।
हम्म। सती प्रथा। हम्म।
ऐसे ही किसी भी रिलीजन में, चाहे वो हम इस्लाम ले लें या कोई भी और ले लें, जो नॉन एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है वो रेगुलेट हो सकती है। अब नॉन एसेंशियल को आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो इसमें आप देखिए जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है ना, रिलीजन का मतलब होता है आप और आपके परमात्मा के बीच में क्या संबंध होगा वो आप डिसाइड करेंगे।
हम्म। ठीक है। जी।
परमात्मा तक पहुंचने के लिए आप अलग अलग प्रैक्टिसेस भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आप अपने घर वालों से, अपनी पत्नी से, बच्चों से, अड़ोसी से, पड़ोसी से, बाकी लोगों से कैसे बिहेवियर करेंगे, ये आपका फ्रीडम ऑफ रिलीजन नहीं होता।
जी।
इसके लिए आपके सिविल लॉज होते हैं।
हम्म हम्म,
तो अगर आपका रिलीजन का कोई भी ऐसा पार्ट है जो आप रिलीजियस फ्रीडम के नाम पे प्रैक्टिस कर रहे हो, जो कि आपकी पत्नी को, बच्चों को, आस पड़ोस के लोगों से या किसी भी और तरीके से किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन करता हो, वो आपके रिलीजन का इसेंशियल पार्ट नहीं है।
जी।
और यही रीजन है कि सारी इस्लामिक कंट्रीज ने इन प्रैक्टिसेस को रेगुलेट किया। अगर ये इसेंशियल होती तो क्या इस्लामिक कंट्री रेगुलेट करता?
यहाँ एक सवाल यहाँ एक सवाल है सीमा जी, अ, भारत के अंदर अ, जो अ, मुस्लिम समाज है, अ, या फिर आपने कहा कि दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन नहीं आना चाहिए, तो वो तो जब ये कह रहा है कि उसके जो कानून है उसमें कोई नुक्ता का भी फर्क नहीं हो सकता, वो नहीं बदल सकता, ऐसी स्थिति में जो ये जो विरोधाभास है हमारे कानून के अंदर, वो कैसे जस्टिफाई होगा?
देखिए, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस्लाम की जो ओरिजिन है वो अरब, सऊदी अरब में हुई, ठीक है ना।
बिल्कुल जी।
वहां के इस्लामिक स्कॉलर्स ने एक टर्म इस्तेमाल करते हैं, इसे कहते हैं इस्तेहसन। इस्तेहसन का मतलब ये होता है कि अगर किसी एक टर्म पे अलग अलग, देखिए इस्लाम में बहुत सारी हदीस है, इनकी संख्या लाखों में है, और उन हदीस में भी आपस में काफी कॉन्ट्रडिक्शन है।
बहुत बिल्कुल। कुरान हदीस में भी कॉन्ट्रडिक्शन है।
हाँ, कुरान और क्योंकि कुरान तो वर्ड ऑफ अल्लाह माना जाता है, लेकिन जो हदीस है वो हर जो आपके जो मुस्लिम लीगल स्कॉलर्स हैं, ये उनका खुद का इंटरप्रिटेशन है।
हाँ, आसमान से। हम्म।
अब इसमें क्या है कि हर किसी ने कुरान का अपने अपने हिसाब से इंटरप्रिटेशन किया है।
ठीक है।
तो ये जो इस्तेहसन है, ये क्या कहता है, ये कहता है कि अगर जो इस्लामिक जूरिस्ट हैं उनमें किसी एक चीज को लेकर के डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, यानी कहीं कोई चीज लिखी गई, कहीं कोई और चीज लिखी गई है, या फिर कुछ ऐसा लिखा गया है जो कंटेम्प्रेरी हिसाब से जो है फिट नहीं बैठ रही है, तो इस्तेहसन ये कहता है कि समकालीन यानी कंटेम्प्रेरी सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से आप उस चीज को चेंज भी कर सकते हो।
हम्म। जी।
और इसका आपको सबसे ज्यादा जो एग्जाम्पल आज की तारीख में देखने को मिलेगा, आप सऊदी अरेबिया में देखिए, उन्होंने मुस्लिम महिलाओं से रिलेटेड कानून को चेंज किया।
जी।
मुस्लिम महिलाएं ड्राइव कर सकती हैं अब।
हाँ।
उन्होंने अपने पूरे के पूरे कल्चर को चेंज किया। वो क्यों चेंज कर रहे हैं? क्या वो इस्लामिक नहीं रह गए अब? अभी स्मृति ईरानी जी भी वहां गई थी उसको लेके यहाँ पे, पर वो एक इस्लामिक कंट्री ने उनको कैसे अलाउ किया?
हाँ, बिल्कुल।
वो तो महिला थी ना।
बिल्कुल।
तो उन्होंने इसका मतलब है अपनी दृष्टि को बदला। तो एक वो कंट्री जहां से इस्लाम निकला, अगर वो अपनी प्रैक्टिसेस को बदल रही है तो उन्हीं प्रैक्टिसेस को हम इंडिया में इसेंशियल कैसे मान सकते हैं? अगर वो इस्लाम का इसेंशियल पार्ट होती तो सबसे पहले उसको इस्लामिक कंट्री ही ना बदलती। अब यहाँ पे इसका मतलब ये है कि ये क्लेम करना कि आप इसको बदल ही नहीं सकते, एक लाइन नहीं बदल सकती, ये फार्स है। ये एक जो है गलत तरीके से चीजों का इंटरप्रिटेशन किया जा रहा है।
जी।
और सीधी सी बात है कि ये देश जो है वो एक सेकुलर देश है और सेकुलर देश की सबसे खासियत ये, खास बात ये होती है कि देश का प्रत्येक नागरिक एक समान कानून से रेगुलेट होता है।
जी।
अभी मैंने आपको बताया कि बहुत सारे लेजिस्लेशन जो हैं वो इन पर्सनल लॉज के कारण महिलाओं और बच्चों को प्रोटेक्शन नहीं दे पा रहे हैं। ये देश के सेकुलर प्रिंसिपल को वायलेट करता है। इसका मतलब एक बड़ी आबादी को हम संरक्षण सिर्फ पर्सनल लॉज में डिस्क्रिमिनेशन के कारण नहीं दे पा रहे हैं। तो आपका Common Civil Code जो है ये एक्चुअल में देश का जो सेकुलरिज्म या पंथ निरपेक्षता का जो इसेंस है उसको ये कहीं ना कहीं इम्प्लीमेंट करता है। ना तो ये right to freedom of religion का किसी तरीके से वायलेशन है और ना ही ये पर्सनल लॉज में आपके और आपके जो भी ईश्वर अल्लाह जो भी है उसमें किसी न किसी भी तरीके का इंटरफेरेंस करता है, ना आपकी कस्टमरी लॉ में करता है। इस्लाम में निकाह होगा, हिंदू में विवाह होगा और क्रिश्चियनिटी में मैरिज होगी। ये कहीं से भी अपनी कस्टमरी कस्टम के हिसाब से इनमें कोई भी इंटरफेरेंस होने वाला नहीं है।
नहीं।
मैं फिर रिपीट कर रही हूँ कि इसका पर्पस सिर्फ बच्चों और महिलाओं के बीच अलग-अलग पर्सनल लॉज में होने वाले डिस्क्रिमिनेशन को समाप्त करना और सारी महिलाओं और बच्चों को एक समान प्रोटेक्शन देना है।
क्या बात है! इस इतनी सकारात्मक बातचीत पर आज के संवाद को खत्म करना सबसे अच्छा होगा। डॉक्टर प्रोफेसर सीमा सिंह को सुनते हुए तो ऐसा लगता है कि हमें अभी और लंबी बातचीत करनी है, सवालों का अंतहीन सिलसिला हो सकता है, लेकिन हमारे समय की अपनी सीमा है। तो धन्यवाद प्रोफेसर सीमा सिंह, आपने समय दिया और आज यूसीसी में बात हुई।
धन्यवाद,
धन्यवाद।
जी।
हाँ डॉक्टर साहब, आज की बातचीत के लिए आप लोगों ने इतना समय दिया। हम फिर अगली बार एक नए विषय के साथ आप सब लोगों से मिलते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।